ओम शान्ती आज प्यारे बाब दादा की बीस तारिक की वानी सुनते हुए स्वयम में अनुभव करते हुए दादन करते जाएंगे बाबा कहते हैं मीठे बच्चे तुम हो सिप्रिच्वल रुहाने गुप्त सेल्वेशन आर्मे बाब कहते हैं मीठे बच्चे तुमको सारी दुनिया को सल्वेज करना है तूबे हुए बेड़ों को पाल लगाना है स्थित हो जाएंगे इश्वरे सम्मान में मैं बाबा का सिप्रिच्वल रुहाने गुप्त सेल्वेशन आर्मे का माहरथी बच्चा हूं मैं इश्वरे आर्मे का मेंबर हूं बाबा के द्वारा निमित बना हूं विश्व को सल्वेज करने विश्व के डूबे बिले को पाल लगाने इस देह में मस्तक में अकाल तक्त पर अपने परकाश सर्वरों पर थित होकर संकलब करेंगे मैं सिपेचल रुहाने गुप्त सेल्वेशन आर्मे बाबा का महालती कमांडर हूं बाबा कहते संगम पर बगवान बाग राजाई प्राप्त कराने के लिए पटने की गौड फादरली यूनिवर्सिटी खोलते हैं बाबा कहते हैं यूनिवर्सिटी पूरे कलब में संगम पर ही बगवान बाप खोलते हैं बाबा कहते हैं बच्चे इस यूनिवर्सिटी में पढ़ाई पढ़कर तुम बच्चे डबल सिर्टाज राजाओं का राजा बनते हो स्थित करेंगे स्वेम को सवमान में मैं संगम यूगी गोड़ फादरली यूनिवर्सिटी का स्टूदेंट हूम मैं बाबा का कलब कलब वाला स्टूदेंट हूम बाबा के इस यूनिवर्सिटी में पढ़कर कलब कलब बाबा से डबल सिर्टाज राजाओं का राजा बनने का पदमा पदम गुना सुभागे प्राप्त करने वाला इश्वर्य यूनिवर्सिटी का स्टूदेंट हूम कलब कलब इश्वर्य पढ़ाई में पास विद ओनर बन बाबा से डबल सिर्टाज नर से नरायन नारी से लक्ष्मी बनने का वर्सा लेने वाला मैं संगम यूगी भगवान टीचर की गोट वादरली यूनिवर्सिटी का स्टूदेंट हूम बाबा केते मिठे मिठे यूहाने बच्चे जब यहां बैठते हो तो अपने को आत्मा समझ बाबा की याद में स्थित हो बैठो जब बाबा के समुख आते हो तो संकलब में स्थित होकर हम बेहर के बाब त्रेमूर्ती शिव भग्वान से मिलने आते हैं आत्मा अकाल तक्त पर विराजमान शरीर द्वारा बोलती है अकाल तक्त पर विराजमान मैं प्रकाश का मनी आत्मा कानों के द्वारा इश्वरिये महावाख्ये सुनते हुए स्वर्म को अभिनाश्य प्राप्तियों से भरपूर कर रही हो बाबा केता है पारलोकिक बाबा ने यह भाग के शाली रद उधार पर लिया है बेहत का बाबा री मूर्ती निराकार शिव इनके द्वारा समझाते हैं बाबा केते हैं पूरे कलप में एकी बार बेहत का बाबा आकर आत्माओं को पढ़ाते हैं बाबा केता बच्चे अपने को आत्मा समझ बाबा को याद करने से तुम्हारा बेडा पार होगा बाबा केते बच्चे जितना पुर्शार्थ करोगे उतना बेडा पार होगा बाबा केते बच्चे तुम हर एक को श्रीमत अनुसार अपने पुर्शार्थ के आधार से पार जाना है बाबा केता है यह है रूहानी बाते बाबा केते है तुम हो रूहानी सेल्वेशन आरमे तुम इनको सारी दुनिया को सेल्वेश करते हो श्रीमत पर बाबा आकर तुम को समझाते है ना तुम इस दुबन से कैसे निकल सकते हो बाब तुम को रास्ता बताते हैं फिर तुम दूसरों को भी रास्ता बता सकते हैं कि शीर शागर में कैसे जाएं बाबा समझाते हैं बच्चे सुख दाम सत्युग को कहते हैं शीर सागर अधात सुख का सागर बेहर का बाबा तुम को सुख के सागर सुख दाम सत्युग में ले जाते हैं बाबा कहते हैं बच्चे तुम को लुहानी सेल्विशन आजनी कहा जाता है तुम भीहद के बाब की श्रीमत पर सबको रास्ता बताते हो बाबा कहते हैं बच्चे ट्रामा का तुम को रहसे समझाते हैं सत्युगी तैविस संप्रताय है संपूरन निर्विकारे पवित्र देवताओं का चनम योग बल से होता है कहते हो न इश्वर की गत्मत न्यारे बाबा कहते हैं बच्चे सिरफ इश्वर भगवान कहने से इतना लव नहीं आता है सबसे अच्छा अक्षर है बाबा बाब नुश्य पेहत के बाब को नहीं चानते कि जैसे ओर्फन है बाबा बच्चों को समझाते हैं कि बाब तो सब को चानते हैं ना बाबा कहती तुम बच्चे अब इश्वर्य संप्रदाई बने हो बाब समझाते हैं मनुश्य मनुश्य को मुक्ति वा जीवन मुक्ति के लिए राज यूब सिखाई यह हो नहीं सकता इसमे संगम पर बाब ही तुम आत्माओ को राज यूग सिखा रहे हैं बाबा कहते हैं पीहद का बाबा आत्माओ का बाब परम आत्मा पिदा शिव एक ही बार आकर तुम को तेही अभिमानी बनाते हैं बाबा के थे बच्चे सत्युग में तुमको यह ज्ञान नहीं रहता कि मैं आत्मा परम पिता परम आत्मा की संतान हूं तुम संगम पर श्रेमत पर चल प्रालब्द पाते हो बाबा आते ही है परमधाम घर से तुमको राज योग सिखाने डबल सिर्टाज राजाओं का राजा बनाने बाबा कहते बच्चे तुम अभी संगम पर राजाई के लिए पढ़ते हो। इसको गौड फादेली यूनिवर्सिटी कहा चाता है। बेहत का बाबा राज योग सिखाते सत्युग के लिए। बाप कहते हैं बच्चे काम महाशत्रो है इन पर जीत पहनो। बाबा कहते हैं बच्चे काम पर जीत पाने से तुम जगत जीत बनेंगे। बाबा कहते हैं बच्चे क्यान चिता पर बैठने से तुम आत्मा सतु परधान गोल्डन एज बन्दी हो। फिर शरीर भी ऐसा एकदम सुन्दर निरोगी मिलता है। बाबा कहते हैं बच्चे आत्मा बच्चे अपने बाब की याद में रहो। यहां करमिंद्रियों से पार्ट बचाते भी। बाबा की याद में रहो। तो शांती धाम, सुख धाम चले जाएंगे। बाबा कहते हैं विश्व में शांती थी जब इन लक्ष्मी नारायन का राज्य था। एक राज्य एक धर्म था। बाबा कहते हैं तुम चानते हो। अब हम संगम पर, श्रीमत पर एक राज्य की स्थापना कर रहे हैं। फिर हम सारे विश्व के मालिक बन जाते हैं। बाबा कहते हैं बच्चे ये श्रिष्टी चक्र फिरता रहता है। इसको बाबा जो रच्शेता है वो ही जानते है। बाबा कहते हैं ऐसा नहीं है कि रच्चना रच्चते। बाबा आते हैं संगम पर। दूर देश से बाबा आते हैं नई दुनिया बनाने। बाबा कहते हैं बच्चे मैं तुम आत्माओं का शिंगार कर रहा हूं। बाबा कहते हैं बच्चे आत्माओं पवित्र होने से फिर शरीर भी सतो परधान मिलेगा। नेचरल ब्यूटी रहती है। गायन है ना रिलीजन इस माइट। अब माइट मिलती है बेहद के बाप से। बाबा कहते हैं इतनी माइट मिलती जो सारे विश्व के मालिक बनते हो। बाबा कहते हैं मैं संगम पर प्रामन कुल स्थापन करता हूं। फिर उनको सुर्य वन्शी दिनाइस सिटी सक्ति गुमे ले आता हूं। बाबा कहते हैं बच्चे जो अच्छी रिती पढ़ते हैं वो पास हो। सुर्य वन्शी में आते हैं सारी ज्यान की बातें। बाबा कहते तुम्हारा है योग बल। बाब कहते बच्चे मामे कम याद करो तो तुम्हारे विक्रम विनाश हो। तुम्हारी पढ़ाई है गुप्त। बाबा कहता बच्चे तुम हो सिप्रच्वल रुहानी सल्विशन आर्मे। तुम हो गुप्त सिप्रच्वल रुहानी सल्विशन आर्मे। सारी दुनिया को तुम सल्वेज करते हो। बाबा कहते हैं। बच्चे यह भारत स्वर्ग था। परडाइस था। बाबा कहते हैं। बच्चे यह दिलवाडा मंदिर है एकुरेट यादकार। शिव बाबा भी है। आदी देव ब्रह्मा भी है। ओपर में वैकुंठ दिखाया है। बाबा कहते हैं। सत्युग का बैकुंठ के वरसे का नाम लिते ही दिल खुश हो जाती है। शिव बाबा होगा तो जरूर यह साकार रत ब्रह्मा आदी देव भी होगा। यह शिव बाबा का रत है। बाबा कहते हैं। बच्चे महावेर पन बेहन के बाप से राचाई प्राप्त करो। आत्मा में ताकत आती है याद से। बाबा कहते तुम अभी समझते हो बाप के द्वारा। बाबा कहते बच्चे पुशात करो। मेहनत करो। घड़ी घड़ी अपने को आत्मा समझो। स्थित हो जाएंगे मैं आत्मा हूं। मैं बाबा का महावीर पच्चा हूं। संगम युगी स्रेष्ट पुशार्थी आत्मा। बाबा कहता बच्चे तुम आत्मा। सत्तो पर्धान पवित्र थी। शांतिधाम घर में सुक्धाम राजाई में सरूर पवित्र ही रहेंगे। बाबा कहते बच्चे अब बुधी में आता है। कितनी सहज बात है। भारत पैकुंठ पैरडाइस सत्युग में पवित्र था। आत्मा भी पवित्र, काया भी पवित्र, सत्युग पर्धान थी। बाबा कहते हैं बच्चे यह है रूत्र, क्यान, यक्चे। बाबा कहते हैं यह है प्रामनों के द्वारा यह रच्चा चाता है। सच्ची सच्ची प्रामन तुम हो। प्रजा पिता ब्रह्मा की अडॉप्टिड उलाद। बाबा कहते हैं ब्रह्मा है ग्रेट ग्रेट ग्रेंड फादर। ब्रह्मा की द्वारा ही मनुष्य स्रिष्ठी रची जाती है। बाबा कहते हैं बच्चे तुमारी उद्धी में हैं। मूल वत्तन में हैं आत्मां का सिजरा। काइदे मुझेव। शिव बाबा विप्रह्मा विष्णु शंकर लक्ष्मे नारायन आदी। ये सब हैं मनुष्यों के सिजरे। अच्छा अभी बाबा कोई सम्मुक बाबा की भलपूर करने वाली रुहानी द्रिष्टी लेते हुए। बाबा का याद प्यार गुट मॉनिंग स्विकार करते। रुहानी बेहद का बाबा अपने बच्चों को नमस्ते करते। हम बेहद के बाबा के समुक बहुत दिल के प्यार से बहुत दिल के रिकार से बाबा को नमस्ते गुट मॉर्निंग विश करते। बाबा के बर्दान को बाबा से लेते हुए अभ्यास द्वारा अनुभव करेंगे। बाबा कहते बच्चे मन मुद्धी को मन मत से फ्री कर सुक्षम बतन का अनुभव करने वाले। डबल लाइट भव स्वयम को शुक्षम बतन में अविक्त बाबदादा के सम्मुख अनुभव करेंगे में शुक्षम लाइट की काया में जुक्षम बतन में बाबा के सम्मुख हूं। बाबा कहते बच्चे सिरफ संकलप शक्ते अर्थात मन उद्धी को मन की मत से मुक्त रखो। तो यहां सुक्षम बतन में सभी सेन सेन्रियां ऐसे सपष्ट अनुभव करेंगे जैसे साकार दुनिया के सेन सपष्ट देखते हैं। बाबा कहते इन अनुभूतियों के लिए स्वयम को सब बोज से मुक्त रखो। सब बोज अपने बाबा को देकर डबल लाइट फरिष्टा बनो। अनुभव करेंगे मैं आत्मा बोज मुक्त आत्मा टबल लाइट परिष्टा आत्मा शुक्षम वतन वासी आत्मा स्वयम के परिष्टा डबल लाइट सब रूप को इम्मार्ज करेंगे शुक्षम वतन में बाबा के समुक अपने को बहुत सुन्दर सीन सीनरियों के पीच अनुभव करेंगे बाबा के रहे बच्चे मन बुद्धी से सदीव शुद संकलब का बोजन करो स्थित हो जाएंगे अपने सब्मान में मैं होली हंस आत्मा विजन क्रेट करेंगे अपने जोती सब्रोप का समान करेंगे मैं होली हंस आत्मा सदेव बुद्धी के द्वारा शुद संकलबों का बोजन करने वाले डबल लाइट होली हंस फरिष्टा विर्थ संकलब से मुक्त होली हंस आत्मा सर पोजों से मुक्त लाइट हाउस माइट हाउस फरिष्टा उची स्थिती में स्थित रहने वाला इत्म लाइट परिष्टा अपने बिंदू रूप में अटेंशन के अभ्यास से स्थित हो जाने वाली शक्ती शाली आत्मा शुब बापना शुब कामना के स्टॉक से भरबूर मैं विश्व कल्यान कारे परिष्टा अपने सब रूप को इमार्ष रखेंगे मैं परिष्टा लाइट हाउस माइट हाउस मन मत से मन और बुद्धी को फ्री रखने वाला श्रीमत अनुसार चलने वाला शुक्षम वतनबासी परिष्टा अटेंशन की अभ्यास से सारा तिन बीच बीच में कुछ सेकेंड निकाल अपने को सुक्षम वतनबासी परिष्टा स्थिति में स्थित कर बाफ दादा के साथ सत्यूगी सिंच सिंड्रिया इमार्ष शुकर उन अनुभूतियों के अनुभाव में रहेंगे ओम शांती